Hello everyone, I welcome you all to study point. Study point YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, इस पर्टिकुलर वीडियो में आज हम लोग डिस्कस करेंगे उत्तर प्रदेश से संबंधित टेन जीके के क्वेश्चन। देखिए, ये टेन जीके के क्वेश्चन ऐसे हैं जो उत्तर प्रदेश के EXAM में हर बार पूछे ही जाते हैं और ये क्वेश्चन आपके आने वाले EXAM जैसे कि मंडी परिषद का EXAM हो गया और allhabad highcourt का जो असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर यानी कि सहायक समीक्षा अधिकारी का जो पेपर है उसके लिए और लोअर पीसेस का जो EXAM होने वाला है इसके लिए भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि उत्तर प्रदेश से पाँच से छः क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं हर बार EXAM में। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, लाख बहोशी राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में है? चार ऑप्शन दिया है और इसका सही आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। देखिए, जो लाख बहोशी राष्ट्रीय उद्यान है ये उत्तर प्रदेश के कन्नौज जिले में है। नाम याद रखिएगा, कन्नौज जिले में है। कहाँ पर है ये? लख और बहोशी नामक गांव के बीच में, इसलिए इसका नाम भी लख बहोशी रखा गया है। देखिए, ये तीन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और ये कब खुलता कब है ये उद्यान? तो ये नवंबर से मार्च तक खुलता है और यहाँ पर सियार, नीलगाय, फिशिंग कैट और बंदर पाए जाते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद कर लेना है। लाख बहोशी राष्ट्रीय उद्यान ये है उत्तर प्रदेश में। प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में विंध्याचल मंदिर कहाँ पर है? तो ये है मिर्जापुर में। देखिए, उत्तर प्रदेश में विंध्याचल का मंदिर पूर्वी उत्तर प्रदेश में मिर्जापुर जिले में है। यहाँ पर माँ विंध्यवासिनी का मंदिर प्रसिद्ध है। क्वेश्चन है, आगरा नगर की स्थापना किसके किसने की थी? तो ये की थी सिकंदर लोदी ने। बात की जाए बहलोल लोदी कौन थे? तो ये लोदी साम्राज्य के संस्थापक थे। ठीक है, याद कर लीजिएगा, बहलोल लोदी लोदी साम्राज्य के संस्थापक और सिकंदर लोदी ने आगरा नगर की स्थापना की थी। कुछ फैक्ट्स हैं। देखिए, आगरा नामक नगर स्थापना सिकंदर लोदी ने और इसे राजधानी भी अपना बनाया था सिकंदर लोदी ने, और कालांतर में आगरा अनेक मुगल राजाओं की राजधानी भी रहा है। प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए, क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि हर बार EXAM में पूछे जाते हैं। बहुत ही शॉर्ट ड्यूरेशन का वीडियो है ये, आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा और आपको सभी क्वेश्चन याद कर लेने हैं। क्वेश्चन है, चावल की खेती के प्रथम साक्ष्य कहाँ पर प्राप्त हुए हैं? तो ये प्राप्त हुए हैं बेलन घाटी में। तो ऑप्शन सी है हमारा सही आंसर। देखिए, चावल की खेती के प्रथम साक्ष्य बेलन घाटी में प्राप्त हुए हैं और ये कहाँ पर है? ये है इलाहाबाद में। याद कर लीजिएगा, इसका नाम अब हो गया है प्रयागराज, ये भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। प्रश्न है, अतरंजी खेड़ा किस जिले में है? तो आ से अतरंजी और ए से एटा, तो अतरंजी खेड़ा है ये एटा में। ऑप्शन ए है हमारा सही आंसर। देखिए, अतरंजी खेड़ा एक ऐतिहासिक स्थान है जहाँ से लोहे के सबसे पुराने सबूत मिले हुए हैं और ये एटा जिले में है।
प्रश्न, उत्तर प्रदेश की आर्थिक राजधानी किसे कहा जाता है? इकोनॉमिक कैपिटल किसे कहते हैं? तो ये कहा जाता है कानपुर में, और ये चमड़े के लिए भी प्रसिद्ध है कानपुर। ठीक है, कानपुर उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा और औद्योगिक नगर है, जिसे उत्तर प्रदेश की राजधानी, आर्थिक राजधानी भी कहा गया है। वैसे उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ, याद रखिएगा ये उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा नगर है। प्रश्न, उत्तर प्रदेश की आईटी राजधानी किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है नोएडा को। देखिए, औद्योगिक राजधानी है कानपुर, आईटी राजधानी है नोएडा, और वैसे राजधानी कौन है? लखनऊ। तो ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा सही आंसर। देखिए, नोएडा उत्तर प्रदेश का नया शहर है, जिसमें अनेक सॉफ्टवेयर और आईटी कंपनियों के ऑफिस हैं, जैसे अडोब इत्यादि। प्रश्न है, ताला नगरी उत्तर प्रदेश के किस जिले को कहा जाता है? तो ये कहा जाता है अलीगढ़। अलीगढ़ के ताले बहुत ही प्रसिद्ध हैं, बहुत ही मजबूत होते हैं। ऑप्शन सी है हमारा करेक्ट आंसर। देखिए, अलीगढ़ तालों के उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, इसी कारण अलीगढ़ को ताला नगरी भी कहा जाता है। याद रखिएगा, ताला की बात आएगी तो आप लोग अलीगढ़ को टिक लगा दीजिएगा। बात रही आंवले की, तो ये प्रतापगढ़, अमरूद के लिए इलाहाबाद और पेठा की बात की जाए तो Agra. Gateway of India Uttar Pradesh के किस नगर को कहा जाता है? चार ऑप्शन दिया है, नोएडा, गाजियाबाद, हाथरस या मथुरा। तो इसका सही है गेटवे ऑफ इंडिया कहा जाता है गाजियाबाद को। ऑप्शन बी है हमारा करेक्ट आंसर। ठीक है, गेटवे ऑफ उत्तर प्रदेश गाजियाबाद शहर को कहा जाता है। दसवां प्रश्न है और ये लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में मुख्यतः चमड़े का व्यापार कहाँ पर होता है? तो ये होता है कानपुर। ऑप्शन ए है हमारा करेक्ट आंसर। देखिए, चमड़े के अधिकतर कारखाने उत्तर प्रदेश में कानपुर नगर में हैं, जो कि उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा नगर है, अभी हम लोग ने डिस्कस किया था। ठीक है, तो thank you so much for watching, all the best for your exam, thank you.